हलो फ्रेंड्स आप लोगों का एक बार फिर्जे स्वागत है अपके अपने यूट्यूब चैनल सुमन धाका चैनल में तो फ्रेंड्स आज मैं कोई रेसिपी नहीं लेके आई हूँ मैं लेके आई हूँ आज गुड के फाइदे तो सर्दियों में गुड हमारे लिए बहुत लाबगारी होता है गुड का इस्तेमाल करने से हमारी तप्चा में भी निकाराते हैं तो चलिए फ्रेंड्स से हम पता करते हैं गुड के क्या क्या फाइदे होते हैं तो फ्रेंड्स गुड में विटामिन ए विटामिन बी और गुलकोज और आईरन होता है केल्सियम होता है फासवोर्स होता है पोटेसियम जसता मेगनेशियम जैसे तत्वर पहàया जाते हैं mister water की मातर अधिक ऋने से अधिक ही रहती है घुर में कही पता करना है तो गुड की चाह कैसे बनती है मैं आपको आई बतिन में लिंक दे दूंगी उसका और गुड जू होतbahn है वहारे बोडी में खुन की कमी को दूर करता है गुड जो है बाइलन सबसे बड़ा सुरोत है अगर आपको हमोगलोबीन की कमी है तो चौन गुर्ड खाना चाहिए उससे हमारे वोड़ी में लाल रक्त के निफाओं की मात्रा बढ़ती है गुर्ड जो होता है वो हमारे जो ब्लड प्रेशर होता है उसको भी कंट्रोल करता है तो जदतर हाई प्लड प्रेशर के लोगों को गुर्ड खाने की सिला दी जाती है गुर्ड के साथ में अद्रक खाने से जो हमारे जोरों का दर्द होता है उससे भी हमें छुटकारा मिलता है और जो सर्दी जुखाम अगर सर्दियों में सर्दी जुखाम है तो हमें गुर्ड खाना चीए क्योंकि गुर्ड जो होता है काली मिर्च और अद्रक के साथ गुर प्रोड़ास होती है वो भी मिजती है तो Friends यह मेरा छोटा सा गुर के फाइदे वाला वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए चैनल पे निग हो तो चैनल को सबस्क्राइब कीजिए बैल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले और मेरी यह गूर की जो जानकारी है उसका वीडियो कैसा लगा प्लीज आप लिक के जरूर बताईएगा धरने बाद मैं फिर मिलूँगे नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई